नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for life YouTube channel में। आज हम आपको समसामयिकी के current affairs के जुलाई से लेकर दिसंबर 2020 तक के टॉप 50 क्वेश्चन सॉल्व करा रही हूँ। जो 27 दिसंबर को आपका बीपीएससी का पेपर है, उसके लिए आप फ़ायदेमंद होगा। तो आप चलते चलते भी इनको देख लेंगे तो बहुत छोटा सा वीडियो रहेगा, बहुत बड़ा भी नहीं है और 50 इम्पॉर्टेंट फैक्ट आपको मिल जाएँगे। हाल ही में चौदहवें एशियाई फ़िल्म पुरस्कार 2020 में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म पुरस्कार किसे मिला है? तो एशियाई फ़िल्म पुरस्कार 2020 में ये पुरस्कार पैरासाइट फ़िल्म को मिला है। किसे मिला है? पैरासाइट को। अगला है, भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? तो उनका नाम है यशवर्धन कुमार सिन्हा। कौन यशवर्धन कुमार सिन्हा किस पद पे नियुक्त हुए हैं? तो मुख्य सूचना आयुक्त के पद पे। मुख्य सूचना आयुक्त के पद पर कौन नियुक्त हुआ है? यशवर्धन कुमार सिन्हा। हाल ही में आसन कंजर्वेशन रिजर्व को रामसर स्थल बनाने की घोषणा की, यह किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों यह उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड में क्या बनाया गया है, क्या घोषित किया गया है? रामसर स्थल। क्या नाम है? आसन कंजर्वेशन रिजर्व। क्या नाम है? आसन कंजर्वेशन रिजर्व। कहाँ है ये? उत्तराखंड में। वैश्विक भूख सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भूख सूचकांक में भारत को इस बार चौरानवेवां स्थान मिला है, 94, जबकि पिछले साल ये, ये स्थान 102वां था, यानी कि कुछ सुधार हुआ है। विश्व वैश्विक भूख सूचकांक कौन सा स्थान? चौरानवेवां, 94। फ्रेंच ओपन टेनिस 2020 पुरुष वर्ग किसने जीता? तो ये राफेल नडाल ने जीता है। ध्यान रखना, फ्रेंच ओपन है ये। फ्रेंच ओपन किसने जीता है पुरुष वर्ग में? राफेल नडाल ने। अगला महिला वर्ग में किसने जीता? इगा स्वोटेक। इगा स्वोटेक ने महिला वर्ग में फ्रेंच ओपन जीता और राफेल नडाल ने पुरुष वर्ग में। शांति का नोबेल पुरस्कार इस वर्ष किसे देने की घोषणा की गई? तो ये घोषणा विश्व खाद्य कार्यक्रम को देने की की गई। विश्व खाद्य कार्यक्रम को किसके लिए चुना गया है? शांति का नोबेल पुरस्कार देने के लिए। शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया जाएगा? विश्व खाद्य कार्यक्रम को। और साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार लुइस ग्लूक को दिया जाएगा। साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार लुइस ग्लूक को दिया जाएगा। यूनोस, यूनेस्को ने भारत में, भारत के कौन से टाइगर रिजर्व को बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया है? तो ये पन्ना टाइगर रिजर्व है जिसे बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया गया और ये मध्य प्रदेश में है।
एनएसजी के महानिदेशक एस एस देसवाल को नियुक्त किया गया है। एनएसजी के महानिदेशक कौन है? तो वो है एस एस देसवाल। अगला है वैश्विक जोखिम सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसमें भारत का स्थान नवासीवा है 89 वैश्विक जोखिम सूचकांक में भारत का स्थान नवासीवा, यानी कि 89 वैश्विक नवाचार नवाचार सूचकांक 2020 में पहला स्थान स्विट्जरलैंड का है। किसमें? नवाचार में। नवाचार में पहला स्थान स्विट्जरलैंड का है और भारत में इसका स्थान अड़तालीसवां है। जापान के नए प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा बने हैं। जो शिंजो अबे थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और उनके स्थान पर योस, योशिहिदे सुगा सुगा, वो शिंजो थे, ये सुगा हैं। जापान के नए प्रधानमंत्री कौन है? Suga, Yoshihide Suga. US Open tennis tournament 2020 पुरुष वर्ग में डोमिनिक थिएम डोमिनिक थिएम ने यूएस ओपन टेनिस पुरुष वर्ग का खिताब जीता। मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है एक अगस्त को। मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब? एक अगस्त को। नियंत्रक और महालेखा परीक्षक सीएजी वर्तमान में कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू। नियंत्रक और महालेखा परीक्षक गिरीश चंद्र मुर्मू। हाल ही में यूपीएससी का नया अध्यक्ष कौन बना? तो वो है प्रोफेसर प्रदीप कुमार जोशी। विश्व स्तनपान दिवस, विश्व स्तनपान सप्ताह ये एक से सात अगस्त तक मनाया गया। विश्व स्तनपान दिवस, विश्व सॉरी विश्व स्तनपान सप्ताह एक से सात अगस्त तक मनाया गया। और पोषण माह 2020 सितंबर 2020 को मनाया गया। स्तनपान सप्ताह भी अगस्त में था, एक से सात अगस्त, और पोषण माह सितंबर में। भारत के नए चुनाव आयुक्त राजीव कुमार जी हैं। भारत के नए चुनाव आयुक्त राजीव कुमार। हाल ही में किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 दिया गया? तो ये रोहित शर्मा को दिया गया। क्रिकेट खिलाड़ी राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 किसे दिया गया? रोहित शर्मा को। कौन से मंत्रालय को स्कॉच गोल्ड अवार्ड मिला है? तो ये मिला है जनजातीय कार्य मंत्रालय को। जनजातीय कार्य मंत्रालय को कौन सा अवार्ड मिला है? Skoch gold award. किस राज्य में तीन राजधानियाँ बनाने की मंजूरी का विधेयक पारित कर दिया? तो ऐसा विधेयक पारित करने वाला राज्य है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में अब तीन राजधानियाँ होंगी। भारत का पहला कवक या लाइकेन पार्क कहाँ पे स्थापित किया जा रहा है? उत्तराखंड में। पहला कवक पार्क।
उत्तराखंड। हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष ज्ञानेंद्रो निगोबमाम, ज्ञानेंद्रो निगोमबाम हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं ये। कौन सा देश लगातार दूसरे वर्ष भारत का सबसे बड़ा व्यापार साझेदार देश बना है? ये अमेरिका है, जो दूसरी बार लगातार भारत का व्यापारिक साझेदार रहा। Von common, von Karman award 2020 के सिवन को मिला, जो इसरो के अध्यक्ष हैं। फीफा 2022 विश्व कप कतर में आयोजित किया जाएगा। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथा संस्करण होगा 2021 में, जो हरियाणा में होगा। पीएम एसबीए निधि, यानी कि पीएम स्ट्रीट वेंडर निधि स्ट्रीट वेंडर के लिए है। स्ट्रीट वेंडर जो सड़क के किनारे ठेले वेले पे जो दुकानें लगाते हैं उनके लिए है और इसमें दस हजार रुपये का ऋण प्रदान किया जाएगा। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020, इसमें प्रथम स्थान डेनमार्क का है और भारत का स्थान एक सौ अड़सठवां है। प्रशांत महासागर के सबसे गहरे बिंदु तक पहुँचने वाली महिला Kathy Sullivan. German book trend ने अपने शांति पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना? तो उन्होंने अमर्त्य सेन को चुना है। फोर्ब्स के अनुसार सबसे ज्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में प्रथम कौन है? तो रोजर फेडरर है। विशाखापट्टनम में गैस लीक होने से 11 लोगों की मौत हुई है। कौन सी गैस लीक हुई थी? स्टायरिन गैस। याद रखना, भोपाल गैस त्रासदी की भी पूछ देते हैं और इस बार विशाखापट्टनम में गैस लीक हुई तो इसे भी पूछा जा सकता है, तो याद रखना स्टायरिन गैस। किस देश ने मुद्रास्फीति से बचने के लिए अपने देश की मुद्रा का नाम बदला? ईरान ने। ईरान ने अपनी मुद्रा का नाम टोमन रख दिया है, जहां पहले रियाल चलते थे और एक टो, एक टोमन की कीमत दस हजार रियाल के बराबर होगी। तो आशा है ये 50 क्वेश्चन आपकी तैयारी में और इजाफा करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और लोगों को भी शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।